नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कुंदन और आप देख रहे हैं बिहार का number one channel crash education. दोस्तों, आप सभी लोगों को मैट्रिक का बेसब्री से इंतजार था कि मैट्रिक का जो रिजल्ट है कब आएगा, और आप लोग अनेक प्रकार के वीडियो देख रहे थे जिसमें किसी के द्वारा बताया जा रहा था कि मैट्रिक का रिजल्ट लॉकडाउन के बाद आएगा, कोई बता रहे थे कि आज छः बजे आएगा और किसी किसी ने बताया था कि आज तीन बजे आ जाएगा। लेकिन बिल्कुल ऐसा बात नहीं था दोस्तों। आज जो मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बात बताने जा रहा हूँ, ये हम नहीं बल्कि आनंद किशोर के द्वारा ए बी पी न्यूज़ को बताया गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं ये जो पेज अभी खुला हुआ है ए बी पी न्यूज़ का है, और ए बी पी न्यूज़ जो है कोई छोटी मोटी न्यूज़ नहीं है बल्कि पूरे वर्ल्ड भर में न्यूज़ फेमस है। तो हम आपको बता दें कि आज का जो दसवीं का रिजल्ट आएगा वो कब आएगा, आप ए बी पी न्यूज़ के माध्यम से आप जान जाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है B S E B tenth result दो हज़ार बीस जल्द जारी होगा टेंथ दसवीं का रिजल्ट। यहाँ देखें लेटेस्ट अपडेट, तो जल्द जारी होगा और नीचे यहाँ पे लिख रहा है यहाँ देखें लेटेस्ट अपडेट। तो हम देखते हैं अपडेट कि क्या बिहार बोर्ड की तरफ से क्या अपडेट निकल के आई है। दे, दे, देख सकते हैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा दसवीं कक्षा का परिणाम जल्द जारी करने की उम्मीद है। रिजल्ट लॉकडाउन समाप्त होने के बाद ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया जाएगा, ये अंदाज लगाया गया था ए बी पी न्यूज़ के द्वारा। बट आनंद किशोर के द्वारा क्या कहा गया जो मैं आप लोगों को आज बता रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे आनंद किशोर के द्वारा जो कहा गया है मैं सारी बात आप लोगों को बताऊंगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है बिहार सेकेंडरी एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा दसवीं का परिणाम लॉकडाउन अवधि समाप्त होने के बाद जारी करने की उम्मीद है। लॉकडाउन के कारण उत्तर पुस्तिकाओं की मूल्यांकन प्रक्रिया पर रोक लगाई गई थी। लॉकडाउन खत्म होने के तुरंत बाद मूल्यांकन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और रिजल्ट घोषित किया जाएगा। यहाँ पे लिखा गया है बिहार बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा ए बी पी न्यूज़ को बताया गया कि जो कॉपी मूल्यांकन की जो प्रक्रिया थी वो स्थगित कर दी गई है लॉकडाउन के कारण। बट लॉकडाउन जैसे ही ख़त्म होती है उसके तुरंत बाद मूल्यांकन प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी और रिजल्ट को घोषित कर दिया जाएगा, क्योंकि जो पिछले विगत वर्ष जो रिजल्ट आए थे उससे इस बार रिजल्ट में देर हो रही है प्राकृतिक घटना के कारण। तो अब यहाँ पे लिखा हुआ है रिजल्ट बी एस ई बी के आधिकारिक website Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर उम्मीदवारों के लिए उपलब्ध होगा। रिजल्ट के जारी होने का स्टूडेंट और अभिभावक बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। हालांकि अभी तक बिहार बोर्ड की ओर से रिजल्ट की तारीख को लेकर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। देखिए, सभी लोग तारीख भी अपने यूट्यूब चैनल पे फेक न्यूज़ बनाकर तारीख बता रहे थे। तो आनंद किशोर जी ने कहें कि जो ऐसा बिहार बोर्ड की तरफ से रिजल्ट का कोई तारीख नहीं घोषित किया गया था, ठीक है। रिजल्ट अपने मन से सब तारीख जो है अपने मन से सभी लोग दे रहे थे, बल्कि बिहार बोर्ड की तरफ से ऐसा कोई तारीख घोषित नहीं किया गया था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है अगर लॉकडाउन को आगे नहीं बढ़ाया गया, यहाँ पे लिखा गया है कि अगर लॉकडाउन को आगे नहीं बढ़ाया गया तो अप्रैल के अंत तक रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। यानी इकतीस मार्च दो हज़ार बीस को बोर्ड की ओर से जानकारी दी गई थी। यह जो जानकारी थी इकतीस मार्च को दी गई थी और लॉकडाउन के कारण मूल्यांकन प्रक्रिया को चौदह अप्रैल दो हज़ार बीस तक रोक दिया गया है। और रिजल्ट जारी होने के बाद आप इन आसान स्टेप का पालन करके अपना परिणाम देख सकते हैं। और देखें यहाँ पे लिखा हुआ है Bihar board tenth result how to check, यानी कि बिहार बोर्ड का रिजल्ट है कैसे चेक करें। तो बी एस ई बी के आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं, होम पेज पर उपलब्ध बिहार बोर्ड दसवीं रिजल्ट दो हज़ार बीस लिंक पर क्लिक करें, रोल नंबर दर्ज और सबमिट बटन पर क्लिक करें, आपका रिजल्ट स्क्रीन पर प्रदर्शित होगा। और अगर इतना आप नहीं जानते हैं तो अभी भी आप जा सकते हैं बिहार बोर्ड के आप ही साइट पर जाएं और वहां एक रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देगा आपको, ठीक है, वहाँ रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देगा और उस रजिस्ट्रेशन में अपना नाम और मोबाइल नंबर दर्ज करें और अपना रोल कोड। और जैसे ही बिहार बोर्ड की तरफ से अगर रिजल्ट निकाला जाता है तो उसका सबसे पहला मैसेज आपके मोबाइल पे, आपके जीमेल अकाउंट पे चला जाता है। तो अगर आप ये करना चाहते हैं तो कर लीजिए, क्योंकि आपको इन फेक वीडियो, जो फेक वीडियो बनाते हैं उनसे अगर आपको बचना है तो ये काम आप कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर प्रत्येक दिन दस वीडियो बीस वीडियो बना रहे हैं कि मैट्रिक का जो रिजल्ट है इस तिथि को आएगा, उस तिथि को आएगा। तो इन सभी बातों से अगर बचना है तो आपको ये बात करना ही होगा। आशा करता हूँ आप सभी बात अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और अगर नहीं समझे हैं तो मुझे कमेंट कर बताइए, मैं आपको फिर से स्टेप बाय स्टेप आपको पर्सनली बताने का प्रयास करूँगा। और मैं आपको बता दूँ कि मेरे इस यूट्यूब चैनल पर matric, I T I, polytechnic, diploma और इंटर का तैयारी अनुभवी शिक्षकों के द्वारा कराया जाता है। तो अगर आप सौ परसेंट सफलता चाहते हैं और फेक न्यूज़ से अगर बचना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर बहुत आपको बिल्कुल गुड न्यूज़ और बिल्कुल हकीकत न्यूज़ आपको देखने को मिलेगा। तो चलते हैं, फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।